नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि शरीर पर सफ़ेद या गुलाबी रंग के धब्बे हो रहे हैं। तो यहाँ पे जो हम एक डायग्राम देख रहे हैं, उसमें आप ये देखो तो छाती पर इस तरह से दाग नजर आ रहे हैं। फिर यहाँ पे पीठ के ऊपर आप देखो तो वहाँ पे भी हमें धब्बे जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो है वो सफ़ेद रंग के हो सकते हैं या फिर गुलाबी रंग के हो सकते हैं या फिर भूरे रंग के धब्बे भी आपके पीठ या आपके छाती के ऊपर देखने को मिल सकते हैं, हाथ के ऊपर भी डेवलप हो सकते हैं। फिर वहाँ की जो त्वचा होती है वो सूखी हो जाती है, पपड़ीदार हो जाती है और वहाँ पे आपको खुजली होती है। तो ये जो सभी सिम्टम्स हैं वो इंडिकेट करते हैं कि टीनिया वर्सिकलर की बीमारी हो सकती है कि जिसको हम सामान्य भाषा में सेहुआ या फिर करोड़िया भी कहते हैं। तो जानते हैं ये बीमारी के बारे में डिटेल में और सीखते हैं कि कैसे हम इसका निदान कर सकते हैं और कैसे इसका इलाज हो सकता है। तो सबसे पहले बेसिक जानते हैं ये बीमारी का। तो ये जो एक टाइप का कॉमन फंगल इन्फेक्शन है कि जिसके कारण जो हमारी स्किन का जो रंग है वो खराब होता है। तो यहाँ पे जो आप ये पीक में देख रहे हैं, तो मैं आपको सबसे पहले समझाता हूँ कि एक फंगल इन्फेक्शन है कि जो स्पेशली हमारे स्किन का ऊपरी लेयर होता है, वहाँ पे उस तरह से इसका जो रंग है वो ख़राब करता है, जैसे कोई कलर डैमेज हो जाता है, उस तरह की कंडीशन यहाँ पे प्रोड्यूस होती है। तो फंगस के कारण होने वाली ये बीमारी है कि जिसमें शरीर के ऊपर सफ़ेद रंग के, गुलाबी या फिर भूरे रंग के धब्बे होना शुरू हो जाते हैं। तो इसको हम टीनिया वर्सिकलर भी कहते हैं। और स्पेशली ये प्रॉब्लम कब शुरू होती है कि जब एटमॉस्फेयर के अंदर जो हमारा वातावरण है, मौसम है, उसमें नमी होती है। नमी यानी कि मॉइस्चर ज़्यादा है, साथ साथ गर्मी भी है और नमी भी है, तो ऐसे मौसम में ये बीमारी जो है वो ज़्यादा फैलती है और ऐसे कंडीशन में ये प्रॉब्लम और ये जो इन्फेक्शन है वो ज़्यादा ट्रिगर होता है। तो यहाँ पे वीडियो के बीच में आपको बता दूँ कि जो अब हमारी बुक भी अवेलेबल है, बीमारियों और उनका उपचार। तो अगर आपको ऐसे ही बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनका उपचार सीखना अच्छा लगता है, तो आप अब हमारी ये बुक परचेस कर सकते हैं। तो बुक को ऑर्डर करने के लिए और उसकी सैंपल कॉपी चेक करने के लिए आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तब टॉपिक पे वापस आते हैं और आगे समझते हैं रीज़न के बारे में। तो जैसे ही हमने समझा कि जो यीस्ट होती है, फंगस होती है, उसके कारण ये प्रॉब्लम जो है वो होने लगती है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ये जो यीस्ट, जो स्पेशली जो एटमॉस्फेयर में नमी होती है, मतलब कि ह्यूमिड मौसम होता है, या फिर आप ऐसे कपड़े पहनते हैं कि जिसके अंदर मॉइस्चर है, मतलब कि थोड़े से गीले कपड़े पहनते हैं, साफ सफाई नहीं रखते, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर आ, कुछ और रीजंस देखिए तो आपकी जो स्किन है वो ऑयली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड जो स्किन है वो ड्राई है जबकि ये वाली साइड हमें ऑयली स्किन जो है वो दिख रही है। तो अगर किसी की स्किन इस तरह से ऑयली है तो भी उनको ये प्रॉब्लम आगे जाके हो सकती है। गर्म और नमी वाला वातावरण, कि जैसे मैंने आगे भी आपको समझाया कि एटमॉस्फेयर कैसा है, गर्म है और नमी वाला, मतलब कि टेम्परेचर भी रहता है और ह्यूमिडिटी भी रहती है। तो वहाँ पे क्या होता है कि लोगों को पसीना ज़्यादा होता है या फिर स्किन ऑयली सी रहती है और ऐसे कंडीशन में फंगस की ग्रोथ भी आपकी बॉडी के ऊपर होने लगती है और फिर आगे जाके ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर अगर आपके शरीर में हॉर्मोन्स के अंदर बदलाव हो रहे हैं तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है और आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, मतलब कि ऐसे लोग कि जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी ज़्यादा लो है तो उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। अब उसके कुछ सिम्टम्स देखें तो ऑलरेडी हम उसके सिम्टम्स डिस्कस कर चुके हैं कि जो धब्बे हो जाते हैं और वहाँ पे आपको जो है वो इचिंग वगैरह हो सकती है। कई बार क्या होता है कि ये जो पैचेस है वो छोटे-छोटे होते हैं पर वो मर्ज होके उनकी साइज़ भी इंक्रीज हो सकती है। कुछ और सिम्टम्स हम देखें तो ये जो दाग है वो स्पेशली आपके छाती के ऊपर ज़्यादा देखने को मिलते हैं या फिर आपकी पीठ का जो पीछे का भाग होता है वहाँ पे ये देखने को मिलते हैं। फिर सेहुआ की वजह से स्किन पर खुजली हो सकती है। फिर स्किन से नहाते वक्त पपड़ी या खाल निकल सकती है और वातावरण में मान लो कि नमी कम है, मतलब कि मॉइस्चर थोड़ा कम है एटमॉस्फेयर के अंदर, तो दाग जो है वो कई बार नहीं दिखाई देते। तो ये कुछ सिम्टम्स है ये प्रॉब्लम के। अब जानते हैं कि इसका निदान कैसे हो, कि कैसे हम उसका डायग्नोसिस कर सकते हैं। तो सबसे पहले फिजिकल एग्जामिनेशन यहाँ पे होता है कि जो भी स्किन स्पेशलिस्ट को आप विजिट करते हो तो वो सबसे पहले फिजिकली अच्छे से आपका जो अफेक्टेड एरिया है उसको जो है वो चेक करते हैं। फिर साइन एंड सिम्टम्स की जैसे हमने धब्बों की बात की तो इस तरह से डायरेक्टली हम देख सकते हैं इस तरह के जो धब्बे दिख रहे हैं आपके स्किन के ऊपर। फिर और डीप में डायग्नोसिस करना है तो बायोप्सी भी हम कर सकते हैं। बायोप्सी का एक यहाँ पे ऑप्शन बनता है स्किन बायोप्सी का, कि जो कैंसर वगैरह में भी की जाती है और स्किन रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं उसमें एक बायोप्सी एक अच्छा ऑप्शन बनता है। फिर डर्मेटोस्कोपी कि जो डर्मेटोस्कोप होता है उसको यूज़ करके स्किन की अच्छे से जांच की जाती है, तो ये एक ऑप्शन हमारे पास बनता है। और एक और हम देखें तो डिटेल में एनालिसिस करने के लिए स्किन के सैंपल्स लिए जाते हैं, स्किन को थोड़े से स्क्रैच करके और उसकी स्लाइड बनाई जाती है और उसको माइक्रोस्कोप के नीचे रख के अच्छे से चेक किया जाता है और पता लगाया जाता है कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण आपको ये प्रॉब्लम हो रही है। और इससे एक रीज़न पता चलता है कि सेहुआ या करोड़िया या फिर टीनिया वर्सिकलर का प्रॉब्लम आपको क्यों हुआ है।
और आखिरी एक डायग्नोसिस ये रहता है कि आपकी जो स्किन है उसको यूवी लाइट के नीचे जो है वो चेक की जाती है। तो स्पेशली आप देखो कि हाथ पे ऐसा हुआ है तो यूवी लाइट का जो कैबिन होता है, कैबिनेट, उसके नीचे आप इस तरह से हाथ रखते हैं और यूवी लाइट के नीचे आपके जो धब्बे होते हैं वो क्लियरली विजिबल होते हैं और इससे भी डायग्नोसिस हो सकता है टीनिया वर्सिकलर का। तो आगे जानते हैं अब उसके ट्रीटमेंट ऑप्शन की निदान भी हो गया, अब उपचार कैसे होगा। तो कुछ होम रेमेडीज़ है जो मैं आपको आगे बताता हूँ। और फंगल इन्फेक्शन के कारण होने वाला ये प्रॉब्लम है, इसलिए एंटी फंगल दवाइयाँ यूज़ होती है जिसके अंदर क्रीम आते हैं, जेल, लोशन। अगर बालों में या फिर आपके स्काल्प में भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो शैम्पू यूज़ किया जा सकता है एंटी फंगल, और ओरल टैबलेट्स भी कुछ केस के अंदर दिए जाते हैं। तो अब बात करते हैं होम रेमेडीज़ की। तो एलोवेरा जेल का यूज़ करना चाहिए। तो एलोवेरा जेल के साथ आप मिक्स कर सकते हैं हल्दी को, जो ऑर्गेनिक हल्दी आती है, टर्मेरिक है, उसको इस तरह से अच्छे से मिक्स करें और उसको लगा सकते हैं आपके अफेक्टेड एरिया पे, तो जिससे काफ़ी ज़्यादा जो है वो राहत मिलती है। फिर दूसरा ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास बनता है वो है और शहद और चंदन का प्रयोग करना, कि जो चंदन होता है और जो शहद होता है, हनी होता है, दोनों को मिक्स करके वहाँ पे लगाया जाता है कि एक स्मूथ सी पेस्ट तैयार होती है और वो स्मूथ पेस्ट को आपको वहाँ पे लगाना है। तो ये गए कुछ होम रेमेडीज़। तो आप मेडिसिन भी ले और साथों साथ ये होम रेमेडीज़ भी यूज़ की जा सकती है। अब बात करते हैं जो मेडिसिन के ऑप्शन है, तो एंटी फंगल्स के अंदर फ्लूकोनाजोल का ऑप्शन यहाँ पे बनेगा हमारे पास। तो फ्लूकोनाजोल का ये जो डोज देखें, अगर 150 फिफ्टी एम जी आप यूज़ करते हैं तो सिर्फ एक टैबलेट आती है उसके पैकिंग के अंदर और उसका डोज रहता है होता है खासकर 150 fifty M G oral per week, week में एक ही बार ये लेना होता है। अगर इससे भी ठीक नहीं होता तो दूसरा ऑप्शन फ्लूकोनाजोल के ही डिस्पर्सिबल टैबलेट्स का रहता है कि जो चार टैबलेट का कोर्स रहता है खासकर, और 100 एम जी पर डे के हिसाब से उसको यूज़ करना होता है। नेक्स्ट है वो है इट्राकोनाजोल के कैप्सूल्स का, कि जिसका डोज रहता है वन टैबलेट या फिर वन कैप्सूल दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार लेनी होती है। कीटोकोनाजोल में हम देखें तो उसका डोज रहता है 200 हंड्रेड एम जी दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार। पांचवा ऑप्शन है हमारे पास कीटोकोनाजोल के ही शैम्पू का, कि अगर आपको स्काल्प में ऐसा हुआ है, उसके कारण ईचिंग हो रही है, वहाँ पे डैंड्रफ भी हो रहा है, तो उस वक्त कीटोकोनाजोल का शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं। छठा ऑप्शन है एंटी फंगल के अंदर है टर्बिनाफाइन के जो टैबलेट्स आती है, टर्बिना फोर्स यहाँ पे उसका एक ब्रांड नेम देख रहे हैं, तो ये स्पेशली सेवन डेज का कोर्स रहता है ये टैबलेट्स का, और एक टैबलेट पर डे खास कर दी जाती है और ज़रूरत पड़ने पर ही दिन में दो टैबलेट पेशेंट को देते हैं।
सातवां ऑप्शन है लगाने के लिए कि जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे जो क्रीम्स लगाने के जो ऑप्शन है उसमें कीटोकोनाजोल का यहाँ पे हम एक ऑप्शन देख रहे हैं कि कीटोकोनाजोल की टू परसेंट की जो क्रीम आती है वो पर्सन लगा सकता है या फिर आप क्लोट्रामाजोल का भी यहाँ पे ऑप्शन बनता है। तो ये जो क्रीम्स होते हैं वो दिन में दो या तीन बार अफेक्टेड एरिया पे लगानी होती है। नाइन्थ ऑप्शन देखें तो कैनेस्टन करके एंटी फंगल क्रीम है कि जो स्पेशली ईचिंग वगैरह को रिलीव करने में मदद करती है। रैसेस वहाँ पे बनते हैं और जो स्किन की पपड़ी उखड़ती है तो उसको भी ठीक करने में मदद करता है। फिर ये कॉम्बिनेशन स्टेरॉइड के साथ क्लोट्राइमाजोल है, जैसे कि क्लोट्राइमाजोल और हो गया साथ में बेक्लोमिथाजोन। तो ये कॉम्बिनेशन भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है टीनिया वर्सिकलर के अंदर। तो यहाँ पे मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है उसको आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। तो ये दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं बुक को ऑर्डर करने के लिए। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको ये मल्टी कलर बुक मिल रही है जिसके सभी पेजेस कलर है। नेक्स्ट ऑप्शन है बाथिंग के लिए, मतलब कि नहाने के लिए साबुन आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेडिकेटेड सोप है कि जिसके अंदर कीटोकोनाजोल रहता है टू परसेंट जितना, तो ये एक अच्छा ऑप्शन बनता है यहाँ पे। फिर कीटोकोनाजोल का ही लोशन भी आता है, मतलब कि कीटोकोनाजोल हम देखें तो वो टैबलेट फॉर्म में भी अवेलेबल है, उसका सोप भी अवेलेबल है, उसका लोशन भी है, क्रीम वगैरह भी अवेलेबल है। तो ये भी थेरापी पूरी यूज़ की जा सकती है टीनिया वर्सिकलर के अंदर। फिर टर्बिनाफाइन की जैसे हमने आगे टैबलेट देखी थी उसी तरह से इसके क्रीम भी अवेलेबल है, तो ये भी पेशेंट जो है वो यूज़ कर सकता है। फिर लुलिकोनाजोल भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है कि अगर दूसरे कोई एंटी फंगल से आपका ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा तो लगाने के लिए लुलिकोनाजोल की क्रीम भी काफ़ी यूज़फुल साबित होती है कि जिसका डोज रहता है खासकर दिन में दो या तीन बार आप अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते हैं। फिर नेक्स्ट एक ऑप्शन है सिक्लोपिरोक्स के क्रीम का, वन परसेंट की जो क्रीम आती है वो दो या तीन बार आप लगा सकते हैं। या फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेनियम सल्फाइड का टॉपिकल सस्पेंशन अवेलेबल है, ये भी यूज़ किया जा सकता है टीनिया वर्सिकलर के अंदर। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें भी मैंने आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है। So good luck and all the best.